हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो आज मैं शेयर करूंगी आप सभी के साथ में मटन sticks fry kabab, बिल्कुल अनोखे न्यू कबाब बनाने की रेसिपी, जिसे आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स। बहुत ही उम्दा बनती है और बनाने में बहुत आसान है और लुक की वजह से ये बहुत अलग लगता है। तो एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अगर इस रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। चलिए फिर बिना देर के वह रेसिपी बनाना सीख लेते हैं। रेसिपी की शुरुआत में सबसे पहले हमें एक ग्राइंडर जार में कुछ मसाले ग्राइंड कर लेने हैं, जिसमें मैंने लिया हुआ है हरा धनिया, साथ ही मैंने अदरक लिया हुआ है दो टुकड़ा, इसी के साथ मैंने लहसुन की कलियां ली हैं, दो तीन हरी मिर्चें ले रही हूँ मैं। रॉ पपाया स्किन के साथ लीजिएगा और अब इसे हमें ग्राइंड कर लेना है बिना पानी के। बिना पानी के इसका पेस्ट तैयार कर लीजिए। इधर हमें मटन मिन्स लेनी है, ये मैंने लिया हुआ है तकरीबन 750 ग्राम, जिसको मैंने एक बार चॉपर में चला लिया है। तकरीबन इसमें 15% फ़ैट भी लिया है मैंने, जिससे कबाब बहुत अच्छे बनेंगे। अभी इसमें सारा कॉर्स किया हुआ पेस्ट डाल दीजिए, साथ ही इसमें डालिए नमक। नमक यहाँ पे आपको हस्ब ज़रूरत डालना होगा, तो तकरीबन मैंने वन एंड हाफ टी स्पून डाली है। अब इसमें हमें लेमन जूस डालना होगा, तो फ्रेश लेमन को कट कर कर उसका हाफ जूस डाल दीजिए। और अब इन सारी चीज़ों को जो मैंने मेंशन किया है इंग्रेडिएंट्स, इसे मटन मिन्स में बिल्कुल अच्छे से मिला देना है और हाथों से ये काम करना है, जिससे इसके अंदर पूरा ये इनकॉर्पोरेट हो जाए और सारा मसाला इसके अंदर चला जाए, जिससे मटन मिन्स मैरिनेट हो जाए। अब यहाँ पे देखें ये बहुत अच्छे से मिल गया है, सारा मसाला इसके अंदर लग गया है। तो अभी हमें इसे अच्छे से ढक देना है और ढक कर तकरीबन 15-20 मिनट तक इसको साइड पे रखना है, जिससे इसमें फ्लेवर आएगा। नेक्स्ट में हमें एक मसाला बना लेना है, जिसके लिए मैंने मोटर और पेसल लिया है, जिसमें मैंने कोरिएंडर सीड्स लिया हुआ है दो टेबल स्पून, दो पीस मैं लाल सूखी हुई मिर्च ले रही हूँ, तकरीबन आठ दस मैंने काली मिर्च के दाने लिए हुए हैं, एक बड़ी इलायची का दाना मैंने सीड निकाल कर लिया है और स्किन हटा दी है। साथ ही मैंने यहाँ पे लॉन्ग पेपर यानी कि पीपली ली हुई है। देखिए ये इस तरह की होती है, लंबे शेप की होती है और कबाब वगैरह में जब ये डलती है तो बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। तो ये पूरा नहीं, आधा डालना है हमें और डालकर इसको हमें इस तरह से कूट लेना है और इसका कुटा हुआ पाउडर तैयार कर लेना है। इधर 15-20 मिनट हो चुके हैं और हमारा ये जो मिक्सचर है कबाब का वो अच्छे से मैरिनेट हो गया है। तो इसमें ये जो मसाला है कॉर्स सा कुटा हुआ ये डाल दीजिए, इससे बहुत अच्छी खुशबू आएगी और इसी की वजह से आपका ये जो मटन sticks fry kabab है ना बहुत उम्दा बनेगा। अब इसमें डालिए गरम मसाला। तो ये गरम मसाला मेरा होममेड है फ्रेंड्स, रेसिपी मैंने शेयर करी है, आप एक बार चेक कर लीजिएगा। बहुत अच्छी खुशबूदार मसाला है जिससे कबाब वगैरह बहुत अच्छा बनता है। साथ ही भुना कुटा हुआ ज़ीरा पाउडर डालूंगी मैं वन टेबल स्पून और इसमें हमें डालना है थोड़ा सा बेकिंग सोडा, जो खाने वाला मीठा सोडा है ना, सिर्फ आपको एक पिंच या एक वन फोर टी स्पून डालिएगा और डालकर इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा, खस्ता सा आपका कबाब बनेगा। अभी यहाँ पे इसे बिल्कुल अच्छे से मिला दीजिए। जब ये मिल जाए तो इसमें डालिए एक से दो बड़े चम्मच घी। तो यहाँ पे देखिए मैंने घी डाल दी है और डालकर मैं इसमें इसको अच्छे से मिला दे रही हूँ। ये सारा प्रोसेस आपको फिर से हाथों से करना है, जिससे कीमे के अंदर जो है ना सारे मसाले जज्ब हो जाएं और बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाए।
साथ ही इसमें बाइंडिंग के लिए दो टेबलस्पून मैंने रोस्टेड चना पाउडर लिया हुआ है, जिससे इसमें एक अच्छी बाइंड मिलेगी और जो कबाब है ना juicy सॉफ्ट के साथ में, मैंने आपको पता है खस्ता बनता है। थोड़ा सा सोडा और थोड़ा सा ये जो बाइंडिंग एजेंट है डालकर कबाब बनाया कीजिएगा, बहुत ही उम्दा बनेगा। देखिए ये पूरा मिक्सचर इसमें चला गया है और बहुत अच्छे से मैंने इसको गूँथ लिया है और ये डो बन गया है। तो यहाँ पे कबाब बनाने के लिए, क्योंकि ये फ्राई कबाब है, मैंने आइसक्रीम स्टिक ली हुई है जिसको मैंने पानी में अच्छे से वॉश कर लिया है। अब ये ड्राई हो गई है तो अभी हमें कबाब के मिक्सचर का पोर्शन लेना है, एक लार्ज लेमन साइज़ का, और अब इस आइसक्रीम स्टिक पे इसको हमें लगा देनी है। इस तरह से थोड़ा पोर्शन लेकर हाथों से ऊपर नीचे फैलाते जाइए और इसके ऊपर इम्प्रेशन डाल दीजिए जिससे शेप आ जाएगा। तो थोड़ा सा नीचे ऊपर आइसक्रीम स्टिक को छोड़ दीजिएगा इसको पकड़ने के लिए और जब फ्राई होंगे ना तो फ्लिप करने में आसानी होगी और बाकी पूरा आपको इसको अच्छे से कवर कर देना है इस तरह से जैसे मैं वीडियो में दिखा रही हूँ। इस तरह से है ना फ्रेंड्स, ये फ्राई स्टिक्स कबाब बहुत ही अच्छे लगते हैं। बिल्कुल यूनिक से नए कबाब की रेसिपी मैंने आपको दी है, एक बार तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। देखें इसी तरह से मैंने जैसे आपको बताया सारे कबाब मैंने प्रिपेयर कर लिया है और ये स्टिक्स में कितने प्यारे लग रहे हैं। तो अभी हमें इसे फ्राई करना है, जिसके लिए आपको बहुत थोड़ा सा ऑयल लगेगा, तो शैलो फ्राई करनी है। यहाँ पे मैंने पैन में ऑयल गर्म कर लिया है। जैसे ही ऑयल गर्म हो जाता है ना, एक एक कर कर हमारे सारे स्टिक्स इसमें हमें डाल देने हैं। तो देखें कबाब में लगे हुए ये स्टिक्स बहुत ही ज़्यादा juicy, सॉफ्ट और ख़स्ते से कबाब बनेंगे, क्रिस्पी होंगे। तो इस तरह से सारे डाल दीजिए, जितना स्पेस आ रहा था उतना डाल दीजिए। फ्लेम लगातार हाई रखिएगा और हाई फ्लेम पे इसे तीन चार मिनट तक सिकने दीजिए। हल्का हल्का यहाँ पे इसमें मॉइस्चर निकलने लगेगा और ये फ्राई होता जाएगा। तो अब इसकी साइड चेंज कर दीजिएगा। देखिए यहाँ पे मैंने इसकी साइड चेंज कर दी है और अब यहाँ पे इस पे बहुत प्यारा सा कलर आ गया है। तो लगातार जब एक साइड से हो गया तो दूसरे साइड भी इसको लगातार फ्लेम हाई कर कर फ्राई करते रहें, जिससे बहुत ही क्रिस्पी सिकेगा ये। तो इस तरह से देखें बहुत प्यारा गोल्डन सा कलर आ गया है दोनों साइड पे। तो अब मैं इसको निकाल लूँगी और इसी तरह से सारे बैचेस को हमें फ्राई कर लेना है। तो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग से कबाब लगते हैं फ्रेंड्स, एक बार आप इन कबाब को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपने गोला कबाब, सीख कबाब या बहुत तरह के कबाब खाए होंगे, लेकिन ये जो मटन स्टिक्स फ्राई कबाब है ना, बिल्कुल नए कबाब हैं और बहुत ही अच्छे लगते हैं। जब एक बार ये फ्राई हो गया तो दूसरा बैच भी मैंने इसी तरह से डाल दिया है। फ्लेम हाई कर कर थोड़ा तेल को गर्म कर लीजिएगा, उसके बाद में डालिएगा और डालकर इसे दोनों तरफ से जैसे मैंने पहले बताया इसी तरह से चार पाँच मिनट के इंटरवल पे इसको फ्लिप कर लीजिएगा, ये क्रिस्पी हो जाएंगे और बहुत अच्छे लगेंगे। तो जब कबाब बन जाते हैं तो यहाँ पे क्विक सैलड बनाएंगे, क्रंची सैलड। इसको बनाने के लिए मैंने प्याज ली हुई है, साथ ही मैंने टमाटर लिया हुआ है, स्लाइसेस में कट किया हुआ है ये। हरी मिर्चें ली हैं मैंने बारीक काट कर एक पीस, साथ ही मैंने इसमें थोड़ा सा हरा धनिया, लेमन जूस डाला हुआ है, चटपटा बनेगा ये। और अब इसमें हमें थोड़ा सा स्प्रिंकल करना है काला नमक और चाट मसाला। बस ये दोनों चीज़ों को डालकर आप फटाफट टमाटो और अनियन का एक क्रंची सैलेड बना सकते हैं, जो कि इस स्टिक्स फ्राई कबाब के साथ में बहुत अच्छा जाता है।
तो यहाँ पे मैंने ये सैलड प्रिपेयर कर लिया है, अब प्लेटिंग कर लेते हैं। तो प्लेटिंग करने के लिए हमारे फ्राई किए हुए स्टिक्स कबाब, इसी के साथ में मैंने एक डिप भी बनाई है, जो कि मैंने हरे धनिए, पुदीने और दही की चटनी बनाई है। इसकी रेसिपी मैंने बहुत बार आपके पास साथ में शेयर करी है, तो एक बार आप चेक कर लीजिएगा फ्रेंड्स। बहुत ही आसान सी ये चटनी बनती है और बस इस तरह से इस चटनी के साथ में ये फ्राई कबाब और सैलड बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग कॉम्बिनेशन है। एक बार ज़रूर बनाएं, उम्मीद है आपको पसंद आएगी। तो ये मटन स्टिक्स फ्राई कबाब कैसे लगी आपको मुझे एक बार ज़रूर बताइएगा, अपने वैल्यूएबल फीडबैक ज़रूर दीजिएगा और अगर ट्राई करते हैं तो कमेंट भी कीजिएगा, कोई क्वेरी हो तो ज़रूर पूछें। और बस इस तरह से ये कबाब की रेसिपी को बनाएं और घर में सबके साथ में एंजॉय करें। आप चाहें तो मेहमानों के लिए भी एज अ स्टार्टर इसको बना सकते हैं फ्रेंड्स। एक बार ज़रूर बनाइएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा। रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल पे नहीं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। इसी तरह की धमाकेदार ज़बरदस्त रेसिपी लेकर मैं फिर हाजिर होती रहूँगी। तब तक अपना और अपनी फैमिली का रखिएगा बहुत सारा ख्याल, दुआओं में याद रखिएगा। Bye, thanks for watching.